हैं। दो चीजें लिख लो, दो चीजें आपकी मिलिट्री के अंदर लिख लो। नहीं, कल आपका ऑफ है, कल और परसों आपका ऑफ है, ठीक है। अच्छा, यहाँ दो चीजें आप लोग लिख लो। एक आपका क्या है, निशान हैदर, ठीक है, मिलिट्री अवार्ड आपका निशान हैदर है। निशान हैदर के बाद एक, इसको लिख लेना, इंपॉर्टेंट नहीं है। निशान हैदर के बाद आपका हिलाल जुर्रत आता है। ये मिलिट्री की बात कर रहा हूँ, ऑपरेशनल अवार्ड, इनको क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है ऑपरेशनल अवार्ड्स, ठीक है। जो मिलिट्री के अंदर आप काम करते हुए जब आपकी जान जाती है, आप शहीद होते हो, तो ऑपरेशनल अवार्ड होता है। इसमें हाईएस्ट क्या है आपका, निशान हैदर, ठीक है, निशान हैदर। वो कल हमने देखा था ग्यारह लोगों को जो मिला निशान हैदर। निशान हैदर के बाद क्या है आपका आता है हिलाले जुर्रत, हिलाले जुर्रत। फिर क्या आता है आपका सितारा जुर्रत, ठीक है, सितारा जुर्रत। और लास्ट में क्या आता है, तमगा जुर्रत। मैंने कल आप लोगों को बताया था ना, सबसे पहले निशान होता है, फिर हिलाल होता है, फिर सितारा होता है, फिर तमगा। ये आपके मिलिट्री के ऑपरेशनल अवार्ड हैं। इसके अलावा एक सवाल पूछा जाता है कि नॉन ऑपरेशनल अवार्ड होते हैं, नॉन ऑपरेशनल अवार्ड, इसके हवाले से एक सवाल पूछा जाता है कि हाईएस्ट नॉन ऑपरेशनल मिलिट्री, ये मिलिट्री के है अभी तक, ये मिलिट्री की बातें कर रहा हूं, मिलिट्री की, सिविलियन, सिविलियन की अभी आपको PDF से बताता हूं मैं। तो नॉन ऑपरेशनल क्या होगा? नॉन ऑपरेशनल ये होगा कि लेट्स सपोज आपकी विफाकी हुकूमत ने कहीं जिम्मेदारी लगाई हुई है, आप जो सा है सैलाब मुतासरीन के खिलाफ, वो सॉरी खिलाफ कह रहा हूँ, सैलाब मुतासरीन की मदद करते हुए आप शहीद हो गए हो, आपने कोई बड़ी वहां अपने जान का नजराना दिया है, आप कोई जंग किसी मुखालिफ के खिलाफ लड़ते हुए नहीं शहीद हुए, तो तब आपको नॉन ऑपरेशनल जो सा है वो अवार्ड मिलता है। तो नॉन ऑपरेशनल आपका जो सबसे हाईएस्ट अवार्ड है, ये लाजमी पूछा जाता है, इसको याद रख लो, वो है आपका सितारा बिसालत, सितारा बिसालत, बिसालत, इसको याद कर लो लाजमी। बस ये एक सबसे इंपॉर्टेंट है। पूछा जाता है कि highest non operational military award कौन सा है, तो वो सितारा बिसालत है। फिर सितारा बिसालत के बाद तमगा बिसालत आ जाता है, तमगा बिसालत आ जाता है, ठीक है, सेकंड हाईएस्ट। और एंड में कौन सा है वो आता है तमगा खिदमत। एंड में क्या आता है, तमगा खिदमत, उसका नाम है तमगा खिदमत, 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 ठीक है। ये नॉन ऑपरेशनल अवार्ड है लेकिन मिलिट्री के अवार्ड है, ठीक है। ये आप लोगों ने इसको यहाँ तक जो सा है याद कर लेना है। यहाँ तक क्लियर है चीजें, इनको मिलिट्री के अवार्ड्स को ओके है, कोई मसला तो नहीं होगा यहाँ तक। इनको लिख लो, फिर मैं यहाँ से आगे आपको दो थोड़ी सी चीजें और बता दूं। लिख के मुझे ओके करो।
जी तीन है, लिख लिए, मेरी आवाज आ रही है, स्क्रीन शो हो रही है। तीन है आपके मिलिट्री के non profession non operational award, उनमें हाईएस्ट क्या है? सितारा बसालत, फिर तमगाए बसालत और फिर तमगाए खिदमत, बस ये तीन है। लेकिन जो ऑपरेशनल अवार्ड हैं वो आपके चार हैं, निशान हैदर, हिलाल जुर्रत, सितारा जुर्रत और तमगाए जुर्रत। ठीक है, मेरी आवाज आ रही है, स्क्रीन शो हो रही है? ठीक हो गया। अच्छा, ये अब जौन सी है इसको देख लो, इसमें आपने बाद में नोट कर लेना, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि आपके जो से हैं ऑनर जो दिए जाते हैं वो टोटल कितने हैं आपके? टोटल हैं आपके पांच, ये सिविलियन अवार्ड्स हैं, दोबारा बता रहा हूँ ये सिविलियन अवार्ड हैं आपके चार पांच ये हैं। एक है ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान, एक आप मतलब ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान का क्या मतलब, इसके नाम के साथ लग जाएगा। ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान का क्या मतलब है? निशान पाकिस्तान, नीचे भी आएंगे सारे, निशान पाकिस्तान, सितारा पाकिस्तान, तमगाए पाकिस्तान, ठीक है। इसी तरह ऑर्डर ऑफ शुजात क्या है? निशान शुजात, ए, क्या कहते हैं, तमगाए शुजात। इसी तरह ऑर्डर ऑफ इम्तियाज क्या है? निशान इम्तियाज, तमगाए इम्तियाज, हिलाल इम्तियाज। फिर ऑर्डर ऑफ कायदे आजम है, ये किस किस को दिए जाते हैं सब कुछ नीचे लिखा हुआ है, मैं हल्का सा एक्सप्लेन भी कर दूंगा। फिर है ऑर्डर ऑफ खिदमत, ये पांच हो गए। और लास्ट जो छठा है वो क्या है, जिसको आप प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड कहते हो। तो टोटल आपके सिविलियन कितने अवार्ड मिलते हैं? छह मिलते हैं, छह ऑर्डर हैं उनके, पांच आपको ऑर्डर नजर आ रहे हैं और सातवें को क्या कहते हैं, ओ सॉरी छठे को क्या कहते हैं, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस अवार्ड, जिसको प्रेसिडेंट अवार्ड कहते हैं। ठीक हो गया। उसमें जो सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ये सारी चीजें इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। एक चीज बस इसमें आप लोगों ने लिखनी है, यहाँ आप लोगों का यहाँ लिखा हुआ है ये, ये पॉइंट आपका, ये अगर किसी को नजर आ रहा हो कि प्रेसिडेंट जो सा इसके नाम कब अप्रूव करता है, इंडिपेंडेंस डे के ऊपर। अभी आपको Current Affairs के अंदर किसी ने ये बात भी की थी तो मैंने कहा था कि इंडिपेंडेंस डे के ऊपर ये सिविलियन अवार्ड जो से हैं अनाउंस किए जाते हैं। और ठीक है, ए, मैं हाईलाइट कर देता हूँ, एक सेकंड, एक सेकंड मैं हाईलाइट कर देता हूँ इसको। ए, ये इंडिपेंडेंस डे के ऊपर हो जा भाई, एक सेकंड, ये आपका इंडिपेंड, असल में मेरे पास माउस नहीं है, और ये इंडिपेंडेंस डे के ऊपर आपके अनाउंस किए जाते हैं और ये अवार्ड दिए कब जाते हैं? पाकिस्तान डे तेईस मार्च के ऊपर दिए जाते हैं। ठीक है, एक ये एमसीक्यूज आपको, एमसीक्यूज ना भी हो जनरल नॉलेज के लिए होना चाहिए कि इंडिपेंडेंस डे के ऊपर किन किन को अवार्ड मिला है, अनाउंस किया जाता है, प्रेसिडेंट देता है। ठीक है, लिखा हुआ है आफ्टर प्रेसिडेंट अप्रूवल। और पाकिस्तान डे के ऊपर ये अवार्ड्स आपके दिए जाते हैं। अब ये किस किस को अवार्ड दिए जाते हैं ये आप लोगों ने याद रख लेना है, ये आप लोग लिख भी लोगे, अपने नोट्स बाद में बना लोगे, या PDF भी प्रोवाइड कर दूंगा आप लोगों को। देखो एक चीज सवाल जो पूछा जाता है, ये आपका रिपीटेड सवाल है, पूछा जाता है कि ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान, ये आगे देखो रिमार्क्स के अंदर क्या लिखा हुआ है, ये मेरे ख्याल में हाईलाइट आई, I think हो, हाँ हो गया हाईलाइट। ये देखो पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा आपका ऑर्डर है, निशान, वो आपका अवार्ड है जो सिर्फ फॉरेनर्स को मिलता है।
और ओनली फॉरेनर्स को जो मिलेगा वो ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान होगा। निशान पाकिस्तान सबसे आपको पता है, निशान जिसके साथ लगेगा वो हाईएस्ट होगा, फिर हिलाल होगा, फिर सितारा होगा, फिर तमगा होगा। तो ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान मतलब निशान पाकिस्तान, हिलाल पाकिस्तान, सितारा पाकिस्तान, तमगा पाकिस्तान, चारों पाकिस्तान जिनके नाम के साथ पाकिस्तान लग रहा होगा, ये हमेशा फॉरेन नेशनल्स को मिलेंगे। मुझे, आपको, हम पाकिस्तानियों को नहीं मिलेंगे। और उनको भी क्यों, किस वजह से मिलेंगे, ये आगे लिखा हुआ है कि वो हेड ऑफ स्टेट्स होंगे या जिन्होंने अपनी जौन सी है अपनी स्टेट के लिए या कुछ भी बहुत ज्यादा काम किए होंगे। ये जो आपका ए, क्या कहते हैं निशान पाकिस्तान है, ये निशान पाकिस्तान सिर्फ हेड ऑफ स्टेट को मिलेगा। ये देखो, ये सिर्फ निशान पाकिस्तान की बात हो रही है, ठीक है। ये निशान पाकिस्तान आपका क्या है, हेड ऑफ स्टेट्स को मिलेगा। और कहाँ किन को मिलेगा, फॉरेन नेशनल्स को मिलेगा, जिन्होंने अपने डिस्टिंक्ट, अपनी डिस, ए, क्या कहते हैं स्टेट के लिए क्या है काम किया गया होगा। तो ये ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान सिर्फ फॉरेन नेशनल्स के लिए है। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज है, ये याद कर लेना, जब नोट्स बनाओगे उसके अंदर ये लिख लेना, ठीक हो गया। अब हम आ जाते हैं ऑर्डर ऑफ शुजात की तरफ। ये ऑर्डर ऑफ शुजात दोनों को मिल सकता है, ये लिखा हुआ है जी, पाकिस्तानियों को भी मिल सकता है, नेशनल्स को भी और फॉरेन नेशनल्स को भी मिल सकता है। किस किस को मिलेगा जी? शुजात से आपको समझ आ रही होगी, हीरोइज्म, जिसने कोई हीरोइज्म का काम किया होगा, जिसने करेज बहादुरी दिखाई होगी, किसी डेंजर के अंदर सैलाब आया हुआ है, आप सैलाब के अंदर क्या है किसी को बचा लेते हो, ठीक हो गया। और उसके बाद जो सा है ये आप क्या करते हो, उसको ये ऑर्डर ऑफ शुजात मिलता है। पाकिस्तानियों को भी मिल सकता है, फॉरेन नेशनल्स को भी मिल सकता है। इसमें भी क्या होगा, ऑर्डर ऑफ शुजात में निशान शुजात सबसे नंबर हाईएस्ट होगा, फिर हिलाल शुजात होगा, फिर सितारा शुजात होगा, फिर तमगा शुजात होगा, ठीक हो गया। थर्ड जोन सा है, ये सिर्फ जोन सा है आपके पाकिस्तानियों को, ये भी आपके पाकिस्तानियों को और बाहर के मुल्कों को वालों को मिल सकता है। तो ये आपका ज्यादातर पाकिस्तानियों को ही दिया जाता है निशान इम्तियाज, निशान इम्तियाज, सितारा इम्तियाज, सॉरी हिलाल इम्तियाज, सितारा इम्तियाज और फिर तमगा इम्तियाज, ठीक है। ये तमगा इम्तियाज जो सा है ये आपका ज्यादातर जो सा लिटरेचर के अंदर मिलता है। ये देखो, ये तमगा जो सा है, ये इम्तियाज जो सा है, ये आपका इम्तियाज भाई साहब आपको कब मिलेंगे? इम्तियाज भाई साहब मिलेंगे जब आप साइंस के अंदर, आर्ट के अंदर, लिटरेचर के अंदर जो सा है वो काम करोगे, ठीक है। तो आप लोगों को याद होगा एक तमगा इम्तियाज बड़ा फेमस हुआ था, मैं भी शयाज साहिबा को मिला था। तो वो तमगा इम्तियाज उनको किस वजह से मिला था? आर्ट्स के अंदर मिला था, साइंस के अंदर मिलेगा, स्पोर्ट्स के अंदर मिलेगा। तो ये सारे जो इम्तियाज हैं आपको, इम्तियाज आपका ऑर्डर ऑफ इम्तियाज निशान है, हिलाल है, सितारा है, तमगा है, ये आपने साइंस के अंदर, आर्ट के अंदर, लिटरेचर के अंदर काम किया है तो तब आप लोगों को ये मिलेगा। फिर है ऑर्डर ऑफ कायदे आजम। तो ऑर्डर ऑफ कायदे आजम जो सा है ये आपका अगर पाकिस्तान के लिए किसी ने कोई सर्विस की है, ठीक है, ए, क्या कहते हैं कम्युनिटी के लिए, ये बेसिकली क्या है, अगर आपने कम्युनिटी की जो खिदमत की है, जैसे अब्दुल सत्तार ईदी वगैरह हो गई, आपकी खिदमत फाउंडेशन वगैरह, ये बेसिकली उनके लिए है। तो ये भी क्या है, लेकिन ये दूसरा क्या है, ओनली फॉर फॉरेन नेशनल्स, ये नीचे साथ लिखा हुआ है, तो ये भी पाकिस्तानियों को नहीं मिल सकता। एक निशान पाकिस्तान, हिलाल पाकिस्तान, जो पाकिस्तान ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान है, और एक ऑर्डर ऑफ कायदे आजम है, ये दो हैं जो कि आपके पाकिस्तानियों को नहीं मिल सकते। तो ये दोनों आप लोगों ने, ये भी एक एमसीक्यूज है, ये आप लोगों ने याद रखना है। ये भी क्या है, ओनली फॉर फॉरेन नेशनल्स है, ऑर्डर ऑफ कायदे आजम, ठीक है। ऑर्डर ऑफ कायदे आजम के बाद ये आपका लास्ट बच गया।
जो सा है ये भी फॉरेन नेशनल इसके लिए आपके एलिजिबल हैं। वो क्या है आपका ऑर्डर ऑफ खिदमत। इसलिए आपने ज्यादातर निशाने तमगा इम्तियाज जो है वो सुना होगा, तमगा इम्तियाज मिल गया, सितारा इम्तियाज मिल गया, क्योंकि वो पाकिस्तानियों को मिल सकता है, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ खिदमत जो सा है ये भी उसी के लिए, आपने नेशन बिल्डिंग के लिए अगर आपने जो सा सर्विसेज दी हैं और आपने कम्युनिटी के लिए कोई हेल्प की है, पुअर कम्युनिटी, ये लिखा हुआ है ये सारा कि किस वजह से मिलता है, ठीक है। तो इसमें क्या है, ये आपका ऑर्डर ऑफ खिदमत मिलेगा। लेकिन ये ऑर्डर ऑफ खिदमत, अब ये देख लो, ऑर्डर ऑफ खिदमत, ऑर्डर ऑफ कायदे आजम और ऑर्डर ऑफ पाकिस्तान, ये तीनों क्या हैं आपके फॉरेन नेशनल्स के लिए हैं। पाकिस्तानियों को कौन कौन सा मिल सकता है? ऑर्डर ऑफ शुजात मिल सकता है, निशान शुजात, तमगा शुजात मिल गया, सितारा शुजात मिल गया, हिलाल शुजात मिल गया, ठीक है। जैसे तमगा, ज्यादा तमगा इम्तियाज मिलता है क्योंकि हमारे यहाँ आर्ट आर्टिस्ट वगैरह ये ज्यादा हैं, तो इनको ऑर्डर ऑफ इम्तियाज ज्यादा मिलता है क्योंकि लिटरेचर के लिए ये है। और ये सवाल भी पूछा गया था कि लिटरेचर में या साइंस के अंदर अगर आप एक्सीलेंस करते हो, आप मुल्क की खिदमत करते हो, तो आपको कौन सा ऑर्डर मिलेगा? तो ऑर्डर ऑफ इम्तियाज मिलेगा। तो ये जब आप इसको थोड़ा सा समझ भी आ गई होगी और जब इसके आप नोट्स बनाओगे तो उम्मीद है ये आपको क्लियर हो जाएगा। और लास्ट है आपका president president award for pride of performance, जो अवार्ड है ये पाकिस्तान पाकिस्तानियों को और बाहर मुल्क को सबको मिल सकता है। और ये भी आपका किसके अंदर मिलता है? जैसे आपका निशान इम्तियाज है, जो सितारा इम्तियाज जिसको कहते हैं, उसके अंदर आपका लिटरेचर हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, नर्सिंग वगैरह, ये सारे उसके अंदर आपका क्या है, ये इसके अंदर ये एक सेकेंड ये मेंशन है, तो ये आपका उसके अंदर आपका क्या मिलता है, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस भी आपका इसको मिलता है, ठीक है। ये मेरे ख्याल में आपका आइन का आर्टिकल क्या है, आर्टिकल 256 है मेरे ख्याल में। आर्टिकल 256 के तहत के सारे अवार्ड्स जो से हैं वो दिए जाते हैं। तो इन सबको प्रॉपर नोट कर लोगे, कोई मसला मसाइल तो नहीं होगा, क्लियर है, समझ आई है थोड़ी सी इनके सिविलियन अवार्ड्स की? कोई चीज समझ ना आई हो तो मुझे बताओ, वरना ये मैं PDF भी शेयर कर दूंगा, इनको प्रॉपर नोट्स की शक्ल में आप लोग कर लेना, कोई इतना मसला नहीं होगा मेरे ख्याल में अब आपके लिए, क्योंकि कल आप कह रहे थे कि सर एक दफा ये भी बता दो। ऑर्डर आपको समझ आ गया ना एक दफा कि सबसे हाईएस्ट कौन सा है, निशान है, फिर हिलाल है, हिलाल के बाद सितारा है, सितारे के बाद एंड में आपका तमगा आता है, ठीक है। जब आपको ये ऑर्डर समझ आ गया तो फिर आप लोगों के लिए कोई भी मसला नहीं होगा। ओके।